तड़प तड़प के इस दिल से आह निकलती रही, मुझको सजा दी प्यार की।
ये वो आवाज़ है जो अब हमेशा हमेशा के लिए हम सबको छोड़कर जा चुकी है।
आवारापन बंजारापन एक खला है सीने में।
इस आवाज़ को चाहने वाले हर दिल से तड़प तड़प कर एक ही बात निकल रही है कि ऐसा क्या गुनाह किया था हमने जो आप हमें इतनी जल्दी छोड़कर चले गए।
क्या गुनाह किया तो लुट गए, हाँ लुट गए, तो लुट गए हम तेरी मोहब्बत।
नब्बे के दशक में एक तरफ जहां कुमार सानू, उदित नारायण, सोनू निगम, अभिजीत और सुखविंदर सिंह जैसे गायकों ने धूम मचा रखी थी, तो वहीं इसी दशक के अंत में एक और सुरीली आवाज़ ने संगीत प्रेमियों के दिलों में दस्तक दी थी।
मैंने दिल से कहा ढूंढ लाना खुशी।
सिर्फ कुछ गिनती के गाने गाकर ये आवाज़ हर युवा दिल की धड़कन बन गई।
चल पीछे पीछे आया तू जिनके, वो पिया है ना, वो पिया।
ये आवाज़ थी गायक KK की, यानी कृष्ण कुमार कुन्नथ की।
तू ही मेरी शब है, सुबह है, तू ही दिन है मेरा।
आज ये नाम कोई नया नाम नहीं है और ना ही अनजाना है। इस नाम से हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया वाकिफ़ है। लेकिन bollywood का ये मशहूर सिंगर अब हमारे बीच नहीं है।
जो भी जितने पल जियूं उन्हें तेरे संग जियूं।
ऐसा नहीं है कि उन्हें ये नाम और शोहरत रातों रात मिल गई हो, इसके पीछे उनकी कड़ी मेहनत और सालों का सब्र छुपा हुआ था।
ना समझ लाया गम तो ये गम ही सही।
उनकी ज़िंदगी बेहद संघर्षों से भरी रही है। अब जब वो हमारे बीच नहीं हैं तो उनकी कमी ज़रूर सभी को हमेशा खलती रहेगी।
दिल इबादत कर रहा है, धड़कने मेरी सुन, तुझको मैं कर लूं हासिल लगी।
आज हम आपको KK की ज़िंदगी के उतार चढ़ावों से रूबरू कराने जा रहे हैं।
तू ही मेरा रब है, जहां है, तू ही मेरी दुनिया।
बस आप बने रहिए film10ment के साथ, और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और Facebook page को फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Aalok Kumar Shukla.
आंखें तेरी शबनमी, चेहरा तेरा आईना।
के के यानी कि कृष्ण कुमार कुन्नथ का जन्म 23 अगस्त 1968 को सी एस नायर और कनकवल्ली के घर में हुआ था। दोनों ही मलयाली थे। केके ने अपनी पढ़ाई लिखाई दिल्ली से की और दिल्ली में ही पले बढ़े। दिल्ली के माउंट मैरी स्कूल से उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरी की। उसके बाद उन्होंने दिल्ली के ही किरोड़ीमल कॉलेज से कॉमर्स में ग्रेजुएशन किया। दो साल की उम्र में मंच पर पहली बार गाना गाने वाले केके ने मात्र एक दो दिन ही संगीत सीखा था। जो सुर दूसरे बच्चों को सीखने में महीनों लगते थे, केके सिर्फ दो दिन में ही उसका अभ्यास और प्रदर्शन करके घर वापस आ गए। घर में बोल दिया, मुझे अब संगीत सीखने नहीं जाना है। घर में सब संगीत के ही पुजारी थे। पिता संगीत के शौकीन थे, माँ भी गाती थीं, नानी भी संगीत की पुरोधा थीं। मोहम्मद रफ़ी से लेकर किशोर कुमार और यशुदास से लेकर पी सुशीला तक हर सुरमई गीत केके को भाता था। वो किसी भी राग को सुनकर उसे तुरंत गा सकने का ईश्वरीय आशीर्वाद पाने वाले गिने चुने गायकों में से एक रहे।
तू वक्त मेरे लिए, मैं हूँ तेरा लम्हा।
केके बचपन में एक डॉक्टर बनना चाहते थे। जब वो महज दो साल के ही थे, उस वक्त उन्होंने अपना पहला परफॉर्मेंस दिया था। उनकी आवाज़ लोगों को इतनी पसंद आई थी कि दिल्ली में ही कई एड एजेंसियों ने उनकी आवाज़ का इस्तेमाल किया। बाद में उन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक रॉक बैंड भी बनाया। केके ने ग्रेजुएशन खत्म करने के बाद नौकरी को बीच में ही छोड़कर अपने सिंगिंग करियर को चुना। मुंबई जाने से पहले केके होटल इंडस्ट्री में मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के तौर पर काम किया करते थे। साल उन्नीस सौ चौरानवे में वो मुंबई चले आए। उस समय उन्होंने फिल्म में ब्रेक मिलने के लिए काफ़ी संघर्ष किया। उसी साल उनके बेटे नकुल का भी जन्म हुआ था और उसी दिन उन्हें यूटीवी ने मीटिंग के लिए बुला लिया। उन्हें यहाँ सेंटोजन शूटिंग के ऐड के लिए गाना गाने का मौका मिला। फिल्मों में ब्रेक मिलने से पहले चार सालों के दौरान उन्होंने 11 भारतीय भाषाओं में तकरीबन साढ़े तीन हजार से भी ज़्यादा विज्ञापनों के लिए गाना गाया। 1999 में उन्हें भारतीय क्रिकेट टीम के लिए जोश ऑफ इंडिया गाना गाने का मौका मिला। इसके बाद उन्होंने अपनी पहली म्यूजिक एल्बम पल निकाली, जिसे बेस्ट सोलो एल्बम के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड मिला था।
इस एल्बम को बनाने में लेस्ली लेविस ने उनका साथ दिया। इस एल्बम के गाने यारों और प्यार के पल बेहद मकबूल हुए। इन गानों को युवाओं के साथ साथ बड़ों ने भी खूब पसंद किया। जिंगल्स केके की पहली पहचान बने और पहली कमाई भी। सेंटोजन शूटिंग के पहले विज्ञापन में गाने के बाद केके ने लगभग पौने चार हजार जिंगल्स गा डाले, लेकिन फिल्मों के गानों के पीछे केके ने कभी रेस नहीं लगाई। गाने वही गाए जो उन तक चल कर आए। केके कहते हैं, मैं उतने ही गानों के लिए हाँ कहता हूँ जितने गा सकता हूँ। महीने भर में एक अच्छा गाना भी गा लिया तो बहुत है। लोग मेरे पास आते हैं सुपर सितारों के नाम लेकर, लेकिन मैं कभी किसी सितारे को जेहन में रखकर गाता ही नहीं हूँ। Famous film director Vishal Bhardwaj ने उन्हें अपनी फिल्म माचिस में गाना गाने का पहला मौका दिया था। इस फिल्म में केके ने छोड़ आए हम वो गलियां गाया था। इसके बाद उन्होंने हम दिल दे चुके सनम के लिए आइकॉनिक गाना तड़प तड़प के इस दिल से आह निकलती रही गाया, जो कि बहुत बड़ा हिट साबित हुआ। आज भी लोग इस गाने को गाते हैं। इस गाने ने सफलता के झंडे गाड़ दिए और केके उस दौर के गायकों की अग्रिम पंक्ति में शामिल हो गए। फिल्म हम दिल दे चुके सनम के अलावा केके ने शाहरुख खान के हिट गानों में शुमार आंखों में तेरी अजब सी अजब सी भी गाया है। बजरंगी भाईजान का गाना तू जो मिला को सुनना अपने आप में एक अलग एहसास है और फिल्म गैंगस्टर का तू ही मेरी शब है का सूफियाना अंदाज किसी को भी मदहोश कर सकता है।
अब सभी उन ख्वाबों को तू खुद ही तोड़ दे, वो भी आए ना।
केके ने जस्ट मोहब्बत, शाका लाका बूम बूम, कुछ झुकी सी पलकें, hip hip hurray, Kavyanjali, just dance जैसे कई टेलीविजन सीरियल्स में भी गाने गाए थे। उन्होंने श्रेया घोषाल के साथ स्टार परिवार अवार्ड 2010 का थीम सॉन्ग भी गाया था। उन्हें talent hunt show Fame Gurukul के लिए जूरी सदस्य के रूप में आमंत्रित किया गया। केके ने साल 2008 में हम टीवी पर प्रसारित Pakistani TV show the ghost के लिए तन्हा चला नाम का गाना गाया था। केके का गाया गाना फिल्म बचना आए हसीनों का खुदा जाने, काइट्स फिल्म का जिंदगी दो पल की, फिल्म जन्नत का जरा सा, गैंगस्टर का तू ही मेरी शब है, शाहरुख खान की फिल्म ओम शांति ओम का गाना आंखों में तेरी अजब सी के अलावा बजरंगी भाईजान का तू जो मिला, इकबाल फिल्म का आशाएं और अजब प्रेम की गजब कहानी फिल्म का मैं तेरा धड़कन तेरी फैंस के बीच सबसे ज़्यादा पॉपुलर रहे। केके ने साल उन्नीस में अपनी बचपन की मित्र ज्योति से शादी की थी। उनके बेटे नकुल कृष्ण कुन्नथ भी गाना गाते हैं। नकुल ने भी एक गाना मस्ती उनके साथ ही एल्बम हम सफ़र के लिए गाया था। केके की एक बेटी भी है जिनका नाम तमारा कुन्नथ है। लेकिन 31 मई 2022 को नजरुल मंच पर एक कॉलेज फेस्टिवल में परफॉर्म करने के दौरान कोलकाता के द ग्रैंड होटल में कार्डियक अरेस्ट से केके की मृत्यु हो गई और केके अपने परिवार और अपने चाहने वालों को सदा सदा के लिए छोड़कर चले गए और खामोश हो गई ये सुरीली आवाज़। कंसर्ट के दौरान केके ने आखिरी गाना गाया, हम रहें या ना रहें कल, याद आएंगे ये पल। केके ने हिंदी में 250 से भी ज़्यादा गाने गाए हैं और तमिल और तेलुगु में 50 से भी ज़्यादा गाने गाए हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। केके जी के बारे में अपने विचार और उनका गाया हुआ आपका सबसे पसंदीदा गाना हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही Facebook page को लाइक और फॉलो करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।